हेलो ट्रेडर्स, तो चलिए शुरू करते हैं आज का हमारा मार्केट Analysis Video. देखते हैं निफ्टी और bank nifty में हम यहाँ पे आज कहाँ पे ट्रेड कर सकते हैं और उसके पीछे उसका लॉजिक क्या होगा। वीडियो शुरू करने से पहले डिस्कस करेंगे कल हमने आपके साथ क्या डिस्कस किया था और मार्केट ने यहाँ पे किस तरह रिएक्ट किया है। हमने कल बेसिकली यहाँ पे चार्ट कंपैरिजन किया था निफ्टी और bank nifty में और प्लान किया था कि मार्केट यहाँ पे कहाँ पे मूव कर सकता है, क्योंकि bank nifty ने सेम ट्रेंड लाइन की थी जो निफ्टी ने एक दिन पहले बनाई थी, लेकिन निफ्टी तो आराम से यहाँ पे गिर चुका था। तो क्या bank nifty गिरेगा, ये हमारा सवाल था बेसिकली, और जिसका मैंने यहाँ पे क्लियरली आपको बोला कि इवन दो पैटर्न यहाँ पे बनाए जो कि डाउन साइड ब्रेक के लिए होना चाहिए, क्योंकि यहाँ पे बहुत अच्छा प्राइस बनाए, फ्लैग एंड पोल बनाए, लेकिन चांसेस मार्केट ज़्यादा करेगा कि मार्केट यहाँ से डाउन साइड के बदले अप साइड मूव दे दे। मार्केट एकदम राइट स्पॉट पे खुला है। मार्केट अगर बड़ा गैप अप खुल जाता था तो डेफिनेटली बड़ा मोमेंटम एक्सपेक्ट नहीं कर सकते थे, लेकिन मार्केट फ्लैट खुल के इसने वो स्पेस दिया। समवेयर लाइक 48,000 ही मेरा टारगेट था, उसके ऊपर और कितना मूव करेगा that is completely basically एक सरप्राइज मूव मार्केट के हिसाब से, लेकिन पॉजिटिव मूव आएगा और bank nifty निफ्टी को आउट परफॉर्म करेगा, ये कल हमने क्लियरली डिस्कस किया था। तो चलिए देखते हैं आज मार्केट क्या कर सकता है। देखिए अगर आप देखते हो बॉटम से मे बी सॉर्ट ऑफ किसी ने इसको डब्ल्यू पैटर्न के हिसाब से देखा, या फिर किसी ने एक ट्रेंड लाइन ब्रेकआउट के हिसाब से देखा, किसी ने ट्रायंगल के हिसाब से देखा, हर एक का अपना अपना एनालिसिस है, what ever is the thing, लेकिन मार्केट यहाँ से एक अपर साइड रैली कर रहा है, राइट। अभी जो इंट्राडे की अगर आप बात करते हो तो हल्का फुल्की यहाँ पे रिट्रेसमेंट आ चुके हैं, राइट। लेकिन अगर आप डेली बेसिस की बात करते हो या फिर 15 मिनट्स की, या फिर आप वो थर्टी मिनट्स हो गया, वन आवर हो गया, ये बड़े बड़े जो टाइम फ्रेम है इसके ऊपर अगर आप बात करते हो तो आपको एक अच्छी खासी यहाँ पे रिट्रेसमेंट नहीं दिखाई दे रही है, ओके। तो अभी यहाँ पे इंपॉर्टेंट है कि लास्ट मोमेंट देखिए 3 बजे के बाद जो मोमेंटम है ये थोड़ा अपर साइड क्लोजिंग दिया है क्योंकि पॉजिटिव क्लोजिंग आनी चाहिए। एंड हमेशा ये याद रखिए कि क्लोजिंग मैटर करती है बहुत, क्योंकि वही डिसाइड करे कैंडल कैसे दिखेगी, वन डे का चार्ट हो, 15 मिनट्स का चार्ट हो, वो कैसे दिखेगा, ये क्लोजिंग मैटर करेगी। अगर क्लोजिंग लास्ट 30 मिनट्स में मार्केट अगर यहाँ पे तक आके गिर जाता है तो डेफिनेटली क्लोजिंग बहुत ही बुरी दिखने वाली है, राइट। तो क्लोजिंग मैटर करता है और बड़े लोग इस प्राइस को कंट्रोल करते हैं, भले वो कोई एक्सेप्ट करे ना करे, लेकिन that is the truth, okay. तो चलिए इस, इसके ऊपर डिस्कस करेंगे। मार्केट में लास्ट में यहाँ पे क्लोजिंग पॉजिटिव दी है तो डेफिनेटली यहाँ पे जो लोग सेलिंग के प्लान कर रहे थे point to point, point to point, वो डेफिनेटली यहाँ पे हार चुके हैं, राइट। लेकिन लास्ट में जो क्लोजिंग आई है मे भी इसको कोई बीटीएसटी करके गया होगा, बीटीएसटी इन कॉल कि मार्केट कल अगर फ्लैट खुल के ऊपर जाता है या फिर गैप अप खुल जाता है तो यहाँ पे जो कॉल लेके गए हैं होल्डिंग के बेसिस पे बीटीएसटी के लिए, वो डेफिनेटली यहाँ पे प्रॉफिट बुक कर सकते हैं, राइट। दूसरा, अभी ये ट्रेंड लाइन का रिजेक्शन है, रिजेक्शन, रिजेक्शन, रिजेक्शन और यहाँ पे भी एक रिजेक्शन है, राइट। कोई इस ट्रेंड लाइन को थोड़ा अगर मॉडिफाई करके भी ड्रॉ करेगा तो उसके लिए हल्का फुल्का ब्रेकआउट भी उससे दिख सकता है। लाइक फॉर एग्जांपल मैं अगर इसको इस तरह से ड्रॉ करता हूँ तो ये भी सही है, लास्ट में कुछ ब्रेकआउट आया लेकिन क्लोजिंग डेफिनेटली इसी जोन के आसपास आया। तो कल का मोमेंटम हमारे लिए सबसे इंपॉर्टेंट है। अभी इस ट्रेंड लाइन को मैं हटा देता हूँ ताकि हमें जो इंपॉर्टेंट डिस्कस करना है वो मैं आपको यहाँ पे क्लियरली दिखा सकूँ, ओके।
हमारे लिए इंपॉर्टेंट क्या है कि मार्केट कुछ इस जोन में अगर कुल फ्लैट खुल के यहाँ पे कुछ टाइम ट्रेड करता है और फिर अगर यहाँ पे ब्रेकआउट दिखाता है तो एक काफ़ी ईजी मोमेंटम होगा बाइंग के हिसाब से कैच करने के लिए। अगर मार्केट फ्लैट खुलते धीरे धीरे ऊपर जाता है तो उसमें डेफिनेटली एंट्री कहाँ ले, रिट्रेसमेंट कहाँ आएगा, उसके लिए डिफिकल्टी हो सकता है। तो उसके लिए पेन पॉइंट जो होगा या फिर जो प्रॉफिट बुकिंग का जोन होगा वो होगा समवेयर लाइक 48,440 50 के लेवल के आसपास। मतलब ये 45,000 का लेवल भी यहाँ पे 48,500 का। तो ये वाला जोन जो होगा ये हम एक हल्का फुल्का सेलिंग के हिसाब से देखेंगे, बहुत बड़ा सेलिंग नहीं, हल्का फुल्का सेलिंग। क्यों? क्योंकि अगर इस ट्रेंड लाइन को भी अगर हम इमेजिन करते हैं, ये ब्रेकआउट आया है, मार्केट यहाँ से मोमेंटम किया है, राइट, और मार्केट अगर 48,450 500 या लेवल के आसपास आ जाता है तो डेफिनेटली यहाँ पे लास्ट टाइम मार्केट गिरा था, राइट। इस पॉइंट को आपको भूलना नहीं है क्योंकि मार्केट हमेशा इस ऐसे लेवल को रिएक्ट करता है। तो अगर मार्केट ऊपर आता है और बिना रिट्रेसमेंट के साथ आ रहा है तो डेफिनेटली ये पॉइंट अच्छा होगा कि मार्केट एक हल्का फुल्का यहाँ पे रिट्रेस कर दे। तो जो लोग यहाँ पे कल अगर मार्केट फ्लैट खुलते ही डायरेक्टली ऊपर जाता है या फिर हल्का फुल्का गैप अप खुल के भी अगर ऊपर जाता है और एंट्री नहीं लेते पाता है तो बीच में एंट्री करने से अच्छा वेट कीजिए। मे बी मार्केट यहाँ पे टॉप पे इधर जाके कोई एक डबल टॉप बना दे या फिर कोई ट्रेंड लाइन ब्रेकडाउन कर दे, फिर यहाँ से अच्छा खासा बहुत बड़ा नहीं एक डिसेंट सा हंड्रेड टू वन फिफ्टी पॉइंट्स का फॉल आ सकता है और डेफिनेटली उसको हम पुट के साइड कैच कर सकते हैं। दूसरा बात, फ्राइडे है, फ्राइडे का हमारा एक सेंटेंस हमेशा होता है कि फ्राइडे का जो मोमेंटम होता है वो हमेशा आपको दिखेगा एकदम मॉर्निंग में साइडवेज हो जाएगा और फिर एंड में कुछ ब्रेकआउट या ब्रेकडाउन आ जाएगा, या फिर दूसरा मॉर्निंग से ही मार्केट एक ट्रेंडिंग हो जाएगा, तो वो हमें डेफिनेटली पता चल जाएगा। अगर मार्केट साइडवेज है तो बेस्ट होगा कि मार्केट इस जोन में साइडवेज हो जाए, ताकि उसके बाद अगर ब्रेकआउट पॉजिटिव साइड आता है तो ये 48,250 से लेके 48,450 से लेके 500 200 पॉइंट्स के अप्रॉक्सीमेट रैली हमें एक काफ़ी ईजी मिल सकता है बाइंग साइड। अगर मार्केट ले फ्लैट खुल के यहाँ पे थोड़ा होल्ड करके भी जाता है तो भी ले सकते हैं, लेकिन अगर फ्लैट खुलते धीरे धीरे लाइक सिंगल सिंगल कैंडल इस तरह से ऊपर बढ़ने लगी तो डेफिनेटली डाउट होगा कि रिट्रेसमेंट कब आएगा, कितने पॉइंट्स का आएगा, तो वो रिस्क टू रिवॉर्ड के लिए फेवर नहीं करेगा। ओके, तो उसके बेसिस पे प्लान करना है। सेलिंग अगर लेट से मार्केट 48,060 70 के नीचे निकलता है तो एक हल्का फुल्का सेलिंग आ सकता है, लेकिन मैं बोलूँगा यहाँ पे आप क्वांटिटी हाफ लो या फिर उससे भी कम लो। क्यों? क्योंकि यहाँ पे सपोर्ट बहुत ही पास में है, लाइक एक्चुअल सपोर्ट यहाँ पे forty eight thousand sorry forty seven thousand eight eighty eight ninety के लेवल लाइक forty eight forty seven thousand nine hundred इस जोन के आसपास आना चाहिए। लेकिन बीच में है 48,000 का एक राउंड फिगर, जो एक बीच में एक क्रूशियल है क्योंकि ये साइकोलॉजिकल सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस तरह काम करता है, जिसके बारे में हमने लास्ट बहुत सारी वीडियोस में डिस्कस किया है कि किस तरह वो एक्ट करता है और हमने देखा भी है वो किस तरह मार्केट वहां से यूटर्न मार लेता है। ओके, तो इसलिए सेलिंग का साइड अगर ट्रेड कोई चाहिए भी तो मार्केट को प्रूव करने दीजिए, इसके नीचे जब सस्टेन करने लगा तो आप ट्रेड ले सकते हो, लेकिन क्वांटिटी डेफिनेटली बहुत कम रखना क्योंकि कितना गिरेगा कितना नहीं गिरेगा इसके ऊपर फिर भी यहाँ पे हमेशा डाउट ही रहेगा। ओके, अगर अपर साइड जाता है और यहाँ पे कुछ सेलिंग का मिलता है तो डेफिनेटली एक अच्छी खासी सेलिंग मिल सकती है, मतलब 100 टू 150 पॉइंट्स एटलीस्ट यहाँ पे हम आराम से देख सकते हैं। तो वहाँ पे प्लानिंग करना थोड़ा सेफ एंड सिक्योर होगा। प्लस आप एक रेजिस्टेंस लेवल के ऊपर एक्ट कर रहे हो तो रिस्क टू रिवॉर्ड भी यहाँ पे अच्छा खासा आपका फेवर करने के चांसेस ज़्यादा रहेंगे, इवन प्रोबेबिलिटी ऑफ वर्किंग भी ज़्यादा रहेगा।
ओके, अगर आप निफ्टी की बात करते हो this level was very important इसके बारे में हमने बहुत बार डिस्कस किया टेलीग्राम के ऊपर में मैंने बहुत बार अपडेट किया क्योंकि उस वक्त मैं वीडियो नहीं बना पा रहा था लेकिन मैंने डेफिनेटली ये लेवल दो दिन से आपको बोला था कि 21,685 लेवल हमारे लिए इंपॉर्टेंट है राइट अभी अगर आप देखते हो मार्केट में यहाँ पे फॉल आ गया रिट्रेसमेंट आया वापस फॉल आया वापस रिट्रेसमेंट आया वापस थोड़ा रिजेक्शन करके मार्केट ने यहाँ पे क्लोज कर दिया है। तो निफ्टी के लिए भी अगर फ्लैट खुल के ऊपर निकलता है तो निफ्टी ऑलरेडी काफ़ी अच्छा पोजीशन बना चुका है। जैसे कि bank nifty मैंने बोला कि एक बाइंग मोमेंटम आई है, यहाँ पे अगर कुछ टाइम पास होता है फिर निकलता है तो मोमेंटम आ सकता है। निफ्टी ने वो टाइम पास ऑलरेडी किया है, तो कल निफ्टी फ्लैट खुल के ऊपर निकलेगा तो भी मोमेंटम आने के चांसेस है, और फ्लैट खुल के यहाँ पे टाइम पास करके निकलता है तो भी यहाँ पे बाइंग मोमेंटम आने के चांसेस है, राइट। कल हमने टारगेट देखा था कि 680 तक आ सकता है, मार्केट में आज एग्जैक्टली उस लेवल तक आ चुका है। अभी नेक्स्ट टारगेट यहाँ पे हमारा होगा समवेयर लाइक 21,750 55 का जो लेवल है, इस जोन तक Nifty on the buying side आने की कोशिश कर सकता है। ये जोन पहले एक सपोर्ट था, अभी ये सेम जोन आपको यहाँ पे रेजिस्टेंस की तरह काम करते दिख रहा है। तो अगर ब्रेकआउट करेगा तो डेफिनेटली बाइंग मोमेंटम आ सकता है, लेकिन कोई भी लेवल जब मार्केट एक बड़ा लेवल है, बाइंग हो मतलब सपोर्ट हो या फिर रेजिस्टेंस हो, बाइंग आनी हो या फिर सेलिंग आनी हो, मार्केट को उस लेवल के आसपास आके थोड़ा टाइम स्पेंड करना इंपॉर्टेंट है। अगर वो करता है तो डेफिनेटली यहाँ पे मोमेंटम आएगा। ओके, तो यहाँ पे निफ्टी ने मोमेंटम थोड़ा मतलब टाइम थोड़ा टाइम स्पेंड किया है तो मोमेंटम आने के चांसेस यहाँ पे है, तो उसके बेसिस पे हम प्लान करेंगे। निफ्टी अगर इसके नीचे निकलता है तो अगेन सेम चीज सेलिंग आ सकती है, लेकिन डाउटफुल होगा कि कितना आएगा, क्योंकि 40 से निकला 600 के आसपास सपोर्ट हो सकता है। तो यहाँ पे सेलिंग करनी है अगेन अगेन हाफ से भी हाफ क्वांटिटी अगर आपको पॉसिबल है, अगर आपका रिस्क एपेटाइट अच्छा है तो आप हाफ क्वांटिटी प्लान कीजिए, लेकिन मैं बोलता हूँ पूरा क्वांटिटी से यहाँ पे सेलिंग करने की तुरंत कोशिश मत कीजिए, क्योंकि मार्केट को प्रूव कर दीजिए। मार्केट प्रूव कब करेगा, अगर वो 600 के नीचे सस्टेन करने लगा तो, तो उसके लिए वेट करना पड़ेगा। मार्केट अभी समवेयर लाइक 21,660 70 के आसपास क्लोज किया है, तो यहाँ से 70 पॉइंट्स गिरना है, सस्टेन करना है, और उसके बाद अगर कंटिन्यू करता है तो ही हमें यहाँ पे सेलिंग देखने मिल सकती है, जो 520 से लेके 500 लेवल तक निफ्टी को नीचे गिरा सकती है, राइट। और हमने इसके ऊपर डिस्कस भी किया था कि 21,500 इंपॉर्टेंट लेवल है, क्योंकि ये रैली कर चुका है, अभी रिट्रेसमेंट करेगा तो जिन लोगों को यहाँ से मिस हुआ है वो डेफिनेटली यहाँ पे बाइंग करने की कोशिश करेंगे, और वही बाइंग मोमेंटम आज हम आते हुए मार्केट में देखे हैं, राइट। तो उसके बेसिस पे ही हमें यहाँ पे प्लान करना है, सिंपल एज दैट. ओके, तो काफ़ी इजी लेवल्स हो गए फ्राइडे की ट्रेडिंग करने के लिए, लेकिन फ्राइडे का मार्केट साइडवेज है तो थोड़ा दूर रहिए, अगर ट्रेंडिंग दिखता है तो ही यहाँ पे आप ट्रेड बनाइए। आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, टिल then good bye. और लास्ट वीडियो को लाइक करना मत भूलिए। Thank you so much.